नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग आज जिस टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं, तो जैसे कि आप जानते हैं कि 28 मई को हमारे प्रधानमंत्री पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे देश में ऐसी कुछ Opposition पार्टीज़ हैं जो पार्लियामेंट के इनॉग्रेशन में भी पार्टिसिपेट करने को तैयार नहीं है और इशू ये रेज कर रहे हैं कि पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन प्राइम मिनिस्टर को नहीं बल्कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को करना चाहिए। तो क्या है ये पूरा का पूरा मुद्दा, इसे समझते हैं। एक पार्लियामेंट जो संसद है जहां पर बैठ के देश के लिए नीतियां बनाई जाती हैं, उनको क्यों Opposition पार्टीज इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कह रही है कि हम इसे बॉयकॉट करेंगे, इसके इनॉग्रेशन को बॉयकॉट करेंगे। तो चलिए समझते हैं इस पूरे के पूरे इशू को, बने रहिएगा, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे जानने को और समझने को मिलेगा। तो 19 Opposition पार्टीज ने ये डिसाइड किया है कि वो 28 मई को जो पार्लियामेंट का नए संसद भवन का जो इनॉग्रेशन होने वाला है उसको कंप्लीटली बॉयकॉट करने वाले हैं। उनका ये आर्ग्यूमेंट है कि पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को करना चाहिए, ना कि प्रधानमंत्री को करना चाहिए। अगर ऐसा करा जाता है सो ये कॉन्स्टिट्यूशनली इम्प्रॉपर होगा और एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ को इंसल्ट करने की बात होगी। तो according to these Opposition parties, inauguration parliament का प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा नहीं बल्कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के हिसाब से होना चाहिए, because president is the head of the state. तो इसीलिए उनके थ्रू इसका इनॉग्रेशन होना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। 19 Opposition पार्टीज, जिसमें कांग्रेस इंक्लूडेड है और भी उनके साथ बाकी पार्टीज इंक्लूडेड हैं, उन्होंने ये अनाउंस किया कि प्रधानमंत्री मोदी का ये डिसीजन जो उनको इनवाइट किया गया है इनॉग्रेशन के लिए, उन्होंने कंप्लीटली प्रेसिडेंट को साइडलाइन कर दिया है। एंड ये एक तरीके से प्रेसिडेंट ऑफिस का इंसल्ट है जिसको करा जा रहा है। This is something which is going to violate the letter and the spirit of the constitution. But ये पूरे मुद्दे को लेकर जो बीजेपी की सरकार है वो ये कह रही है कि ये सिर्फ एक इशू है जिसको क्रिएट करा जा रहा है, क्योंकि पार्लियामेंट is a body जहां पे सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठने वाले हैं, संसद में सारे के सारे जो मेंबर्स हैं वो बैठेंगे, डिस्कशन करेंगे, देश की नीतियां बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर जो इशू क्रिएट करा जा रहा है वो ये है कि प्रो-, जो पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन है वो मोदी सरकार में मोदी प्राइम मिनिस्टर के थ्रू नहीं बल्कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के थ्रू होना चाहिए। सो वाइल यूनियन मिनिस्टर जो हरदीप सिंह पुरी है, उन्होंने काउंटर में ये बात भी बोली है that during the tenure of Congress government in the past so many years prime ministers ने पार्लियामेंट के डिफरेंट कॉम्प्लेक्सेस को इनॉग्रेट किया है। इसी के साथ असम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने भी इसको जस्टिफाई किया और कहा that the decision to get prime minister Modi to unveil the building by citing examples of CMs of non BJP ruled state governments. उनका ये कहना है कि जिन राज्यों के अंदर बीजेपी की सरकार नहीं है, जहाँ पे कांग्रेस या किसी भी अन्य सरकारें हैं, वहाँ पर भी तो जब न्यू बिल्डिंग्स का इनॉग्रेशन होता है तो आपने कभी गवर्नर को या प्रेसिडेंट को इनवाइट नहीं करा, वहाँ पे भी चीफ मिनिस्टर ही है जो उन बॉडीज़ का, उन कॉम्प्लेक्सेस का इनॉग्रेशन कर रहे हैं। तो पार्लियामेंट में अल्टीमेटली Opposition को ये प्रॉब्लम क्यों है? तो प्रॉब्लम क्या पार्लियामेंट के इनॉग्रेशन से है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट पार्टी से है? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं। यहीं पर जो हिमंत बिस्वा है उन्होंने ये बात भी कही कि इन लास्ट 9 इयर्स 5 नॉन बीजेपी या opposition state governments either laid the foundation stone और inaugurated a new legislative assembly building and all this were done by either the chief minister और द पार्टी प्रेसिडेंट। उस समय तो किसी ने नहीं कहा कि गवर्नर और प्रेसिडेंट के थ्रू ही आपको इनॉग्रेशन करवाना चाहिए था। तो ट्वीट करते हुए उन्होंने अपनी इस बात को जस्टिफाई करा कि 2014 में जब यूपीए की सरकार थी झारखंड में, तो वहाँ पे झारखंड और असम में फाउंडेशन स्टोन रखे गए थे असेंबली के। 2018 में आंध्र प्रदेश के मिनिस्टर ने भी फाउंडेशन स्टोन रखा था न्यू असेंबली का। छत्तीसगढ़ में 2020 में Sonia Gandhi laid the foundation stone, जहाँ पे दोबारा गवर्नर को इनवाइट नहीं करा गया था। एंड 2023 में Telangana assembly inaugurated by chief minister where again the governor was not invited. So opposition इस समय पार्लियामेंट को लेकर ही ये इशू क्यों ला रही है और क्यों कह रही है कि हम पार्लियामेंट को के इनॉग्रेशन को बाइकआउट करने वाले हैं? तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है कि जो इस समय Opposition पार्टी कह रही है वो उनका स्टैंड सही है या फिर ये सिर्फ और सिर्फ एक पॉलिटिकल गिमिक है जिसको प्ले किया जा रहा है। तो ये हम लोगों ने यहाँ पे इस इशू को समझा स्टूडेंट्स। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको ऐसे ही फर्दर अपडेट्स मिलते रहे। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब की इस वीडियो को ज़रूर लाइक भी करें और शेयर करें अपने उन स्टूडेंट्स और फ्रेंड्स के साथ जो ऐसे किसी एग्जामिनेशन के लिए या जनरल एक ओपिनियन को जानना चाहते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नए इश्यूज के साथ। Till then take care everyone, thank you so much.